Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. And student, आज हम यहाँ पे हमारा जो अभ्यास 2.0 चल रहा है for the H HCS Prelims के लिए स्टूडेंट, उसको हम यहाँ पे करते हैं डिस्कस। और जो हमारा टॉपिक रहेगा student, that is our physics, right. Physics को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे स्टूडेंट। फिजिक्स के जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट MCQ हैं उनको हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है जी। Okay okay, but before that see here student, Abhimanyu IAS ने जीके के लिए, आपको भी पता है हरियाणा जीके कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। इवन लास्ट जो अपना अभी एग्जाम हुआ था उसके अंदर फिर से कम बैक किया है हरियाणा जीके ने, तो टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। तो इसके लिए स्टूडेंट हरियाणा सॉरी इसके लिए हरियाणा जीके की हमने टेस्ट सीरीज़ जो है उसको लॉन्च कर दी है स्टूडेंट, जिसके अंदर आपको 500 MCQ मिलेंगे, right. And it is available rupees four hundred इसका प्राइस रहेगा स्टूडेंट। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है जी। ओके ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ HCS Prelims test series की, तो नंबर ऑफ टेस्ट जो है that is 26 और जो प्राइस है that is six five hundred rupees. इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा स्टूडेंट, जिसमें कंप्लीट जो आपके जीएस के टेस्ट रहेंगे that is four and C SET के भी जो कंप्लीट टेस्ट हैं that is four and remaining जो है that is our sectional test. तो आप इसको अवेल कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, ठीक है। तो क्वेश्चन को पढ़िए स्टूडेंट, रीड कीजिए बच्चे क्वेश्चन को एंड then answer it, ठीक है। क्वेश्चन को रीड करना है और फिर इसको आंसर करना है। हाँ जी, तो रीड कीजिए स्टूडेंट क्वेश्चन। आज ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो हमारे लाइट वाले चैप्टर से रहेंगे, ठीक है। ओके, तो पहला क्वेश्चन देखिए, कहता है optical phenomena, the optical phenomena twinkling of stars. Twinkle twinkle little star, याद है आपको बचपन में हमारी एक ही पोएम इंग्लिश की, जिसको मुझे लगता है कि लाइफ टाइम के लिए सबको याद रहती है ना, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार वाली, ठीक है। तो जो स्टार ट्विंकल करते हैं स्टूडेंट, जो उनमें ट्विंकलिंग होती है, वाई क्यों होती है स्टूडेंट ट्विंकलिंग स्टार्स के अंदर? तो ऑप्शंस हैं हमारे optic atmospheric reflection, total reflection, third one is atmospheric refraction, ठीक है, and D option is our total refraction, reflection, ठीक है। हाँ जी, तो बताइए स्टूडेंट क्या है इसका करेक्ट ऑप्शन, आप बताइए मेरे को। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, जल्दी से आंसर करो बच्चे, ऐसे कमेंट में फटाफट आंसर करने हैं, ठीक है। तो that is our C option, that is atmospheric refraction. तो आपको स्टूडेंट यहाँ पे डिफरेंस पता होना चाहिए। सबसे पहले what is reflection, and refraction क्या होता है, कोई बता सकते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में? बताओगे क्या? हाँ बताओगे कमेंट बॉक्स में? तो रिफ्लेक्शन का मतलब होता है स्टूडेंट कि एक आपके पास सिंपल एक प्लेन मिरर है, कोई भी एक सरफेस है स्टूडेंट, उस पर जब एक लाइट की रे पड़ती है तो वो उस सरफेस से टकराने के बाद क्या कर जाती है, उसी मीडियम में वापस से रिफ्लेक्ट कर जाती है, उसी मीडियम में वापस चली जाती है। This is we called reflection. अच्छा, रिफ्रैक्शन की मैं अगर बात करूँ तो रिफ्रैक्शन का मतलब होता है स्टूडेंट कि जब एक लाइट रे जो है वो अपना मीडियम चेंज करती है, मतलब कि वो एक मीडियम से निकलकर वो दूसरे मीडियम के अंदर एंटर कर जाती है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपने एन सी ई आर टीज़ में भी देखा होगा कि जैसे एक बीकर है, अगर उसमें पानी भर दें हम और उसके अगर अंदर हम पेंसिल को ऐसे डिप करें, ठीक है, तो आपको पेंसिल टूटी हुई नज़र आती है जहाँ से भी आपका पानी का लेवल होता है, ठीक है, इस तरीके का, ठीक है, तो इसके नीचे नीचे पानी है तो वहाँ से आपको पेंसिल टूटी हुई नज़र आती है। How is this possible, क्यों टूटती है, क्यों ऐसा फील होता है, हालाँकि पेंसिल तो टूटी नहीं है रियलिटी में। That is due to the refraction. क्यों? क्योंकि जब लाइट रे जब उसके अंदर एंटर करती है तब उसकी जो स्पीड है वो क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। So this is we called refraction. जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करेगी स्टूडेंट तो उसकी स्पीड जो होगी वो क्या हो जाएगी, वहाँ पे चेंज हो जाएगी, या तो वो बढ़ जाएगी या फिर वो कम हो जाएगी according to the density of that medium, right. आपको भी पता है लाइट की जो सबसे ज़्यादा स्पीड होती है that is in our air, then our liquid and then our solid. Why? Due to the density difference, right. जितनी ज़्यादा डेंसिटी होगी ऑब्वियसली उतनी ज़्यादा हमारी लाइट की जो रे है उसकी स्पीड क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। ऑब्वियसली जितना ज़्यादा आपके सामने हर्डल्स आएँगे बच्चे उतना ही ज़्यादा आपकी स्पीड क्या होएगी, कम होएगी। यस और नो, क्लियर है आपको ये बात? तो दैट वी कॉल्ड रिफ्रैक्शन. तो अब हम समझते हैं student what is atmospheric refraction, क्या चीज़ है ये, इसको समझते हैं। सी here student, जो स्टार्स हैं, जो हमारे स्टार्स हैं स्टूडेंट, वो क्या है, हमसे बहुत दूर है, बहुत दूर है। तो ये हमारी अर्थ है, यहाँ से स्टूडेंट आप जो है वो स्टार्स को देख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से जब स्टार्स को आप देखते हो तो जो लाइट ऑफ रे आ रही है आपकी आईज तक, तो जब वो हमारे एटमॉस्फेयर में जब बच्चे वो एंटर करती है, जब हमारी लाइट रे जो है जब वो एटमॉस्फेयर में एंटर करती है, तब एटमॉस्फेयर में क्या है, बहुत सारी लेयर्स है, ठीक है। जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं स्टूडेंट, हमारी एयर की डेंसिटी क्या होती जाती है, कम होती जाती है। यस और नो, कम होती जाती है। जितना आप नीचे आते जाओगे आपकी एयर की डेंसिटी क्या होती जाएगी, ज़्यादा होती जाएगी। तो जब लाइट एंटर करती है स्टूडेंट मीडियम के अंदर, तो वो लाइट क्या करती है, बार बार अपना पाथ जो है उसको वो क्या करती है, चेंज करती है, चेंज करती है। देन क्या होता है, तो आपके यहाँ पे क्या है, जैसे लाइट यहाँ पे एंटर की, फिर मान लो एक मीडियम आया ऊपर से, ऊपर रेयरर मीडियम है, नीचे डेंसर मीडियम है, तो लाइट क्या करेगी स्टूडेंट, जब रेयर से वो डेंसर मीडियम में एंटर करती है तो वो क्या करती है, बेंड करती है टुवर्ड्स द नॉर्मल। फिर मान लेते हैं आप कि वो डेंसर से फिर से रेयर में आ गई तो फिर वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो इस तरीके से स्टूडेंट जो लाइट है वो बार बार रिफ्रैक्ट करती है, जिसकी वजह से स्टूडेंट जो लाइट आ रही है, जो स्टार से जो हमारी स्टार से जो हमारे पास लाइट आ रही है स्टूडेंट, वो बार बार रिफ्रैक्ट करती है, जिसकी वजह से हमें ऐसा लगता है कि जैसे जो स्टार है वो कभी जग रहा है, कभी बुझ रहा है, कभी जग रहा है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऐसे आपको नजर आता है। ठीक है, that is due to the refraction of light. ठीक है, that is due to the refraction of light. Clear है आपको ये बात? यस और नो? क्लियर है आपको? ठीक है जी, ओके, ठीक है, ठीक है जी, हाँ जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कहता था the unit of power of lens is what? The unit of power of the lens is what? बताइए। हाँ जी बताइए क्या होता है? तो इसका ऑप्शन है हमारे पास डायोप्टर। ठीक है, जो हमारे लेंस की पावर होती है, आपके ग्लास की पावर होती है ना, कितना पावर का आपको चश्मा लगा हुआ है, है ना, आप देखते होगे जब भी आप, अ, यू नो आप एक आई, आई डॉक्टर के पास जाते हैं तो दैट इज उसका यूनिट जो है that is dioptre. Okay, factual, factual question था। थर्ड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, पढ़िए। हाँ जी, थर्ड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, फटाफट से पढ़िए। कहता था radius of curvature of a mirror is 20 centimetre, then the focal length is what. तो मैंने ये क्वेश्चन आपको लास्ट उसमें भी करवाया था। ठीक है, जैसे ये हमारा मिरर है, ठीक है, तो ये उसका जो सेंटर होता है उसको हम क्या कहते हैं, सी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, centre of curvature, centre of curvature. ठीक है, अच्छा, जो अगर इसका रेडियस जो है दैट इज आवर 20 सेंटीमीटर, ठीक है, तो उसकी फोकल लेंथ कितनी होगी आपको भी पता है। जैसे मान लो ये आपका अगर मिरर है, इतना मिरर है आपका, ये कौन सा मिरर है, कनकेव मिरर, तो ये अगर उसका फोकल पॉइंट है एफ, ये जो है, तो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको हम क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कहते हैं। और अगर ये 20 सेंटीमीटर है तो फोकल लेंथ कितना होगा आपका, 10 सेंटीमीटर होगा। तो देन आंसर इज अवर, आंसर कितना क्या होगा हमारा, दैट इज 10 सेंटीमीटर। क्लियर आपको ये बात, यस और नो? ठीक है जी, तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है बच्चे, पढ़िए। ये क्वेश्चन समझ में आ गया ना आपको? ठीक है, ओके, हाँ जी, तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन पढ़िए बच्चे।
क्वेश्चन पढ़ो, कहता है which among the following waves is used for the communication by the artificial satellites. You know that कि हम कितने सारे सैटेलाइट्स जो हैं वो हम बाहर भेजते हैं, है ना, अर्थ से बहुत सारे सैटेलाइट्स हम बाहर भेजते हैं फॉर द कम्युनिकेशन पर्पस, है ना। हमारे इसरो जो है वो बहुत सारे सैटेलाइट्स को बाहर भेजते हैं, ठीक है, तभी तो हम बात कर पाते हैं। जो हमारे रेडियो फोन्स होते हैं, आर्मी के पास फ़ोन होते हैं, वो डायरेक्ट एग्जाम्पल है, है ना, उनके पास सैटेलाइट फ़ोन होते हैं, वो सैटेलाइट फ़ोन्स को यूज़ करते हैं, ठीक है, ओके। तो पढ़िए, कहता है which among the following waves are is used for the communication purpose. Artificial satellite के अंदर कम्युनिकेशन के लिए हम यूज़ करते हैं, कौन सी वेव को यूज़ करते हैं? Microwave, radio wave, A M, M metre wave, frequency of 101 series, किसको यूज़ करते हैं हम बताओ? दैट इज our microwave, हम माइक्रोवेव्स को यूज़ करते हैं बच्चे, ठीक है जी, ओके, ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, फटाफट से अटेम्प्ट कीजिए। कहता why the needle of iron swims on the water surface when it is kept gently. आपने देखा होगा कि मान लो ये ग्लास के अंदर पानी है, इसके अंदर मैं हल्का सा अगर इस तरीके से बिल्कुल हल्की सी अगर मैं बिल्कुल आराम से आपको रखनी है, बिल्कुल आराम से अगर मैं निडल रख दूं तो डिप नहीं करती, वो डिप नहीं करती। या इसका मैं और अगर एग्जांपल दूं, जो मॉस्किटोज होते हैं स्टूडेंट, जो मॉस्किटोज होते हैं वो पानी के ऊपर तैरते रहते हैं, पानी में डूबते क्यों नहीं बच्चे? सोचने वाली बात है कि वो पानी के अंदर डूबते क्यों नहीं है, बताइए। तो ऐसे मत बोलना कि उनको स्विम करना आता है। It will remain under the water when it is displaced more water than its weights. पहली स्टेटमेंट में कहता है, कहता है अपने वेट से ज़्यादा ये वाटर को डिस्प्ले, डिस्प्लेस कर देती है, इसलिए ये उस पानी के ऊपर रहती है, पहली चीज़ ये बोलता है वो। दूसरा कहता था डेंसिटी ऑफ नीडल, जो नीडल की डेंसिटी है वो लेस है than the water. Third statement में कहता है due to surface tension, and D option है ड्यू टू इट्स शेप। तो बताइए इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो स्टूडेंट बनेगा that is our due to surface tension. सबसे पहले तो बच्चे आपको यही पता होना चाहिए कि व्हाट इज सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन क्या है स्टूडेंट, सबसे पहला जो फैक्ट आपको याद रखना है सरफेस टेंशन के बीच में कि it is only possible in liquid substance. जो सरफेस टेंशन का फिनोमेना है ना स्टूडेंट, वो आपको सिर्फ और सिर्फ लिक्विड सब्सटेंस में ही देखने को मिलेगा। सरफेस टेंशन होती क्या है स्टूडेंट? कुछ नहीं है student, it is a attractive force, it is a kind of attractive force between the molecules. जैसे पानी है तो पानी के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं स्टूडेंट, वो आपस में क्या है, उनके बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स है स्टूडेंट, जिसकी वजह से वो आपस में साथ-साथ रहते हैं। ठीक है, ओके। तो हर एक मॉलिक्यूल जो है वो दूसरे मॉलिक्यूल्स के ऊपर क्या लगा रहा है, उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। ठीक है, जैसे अगर आप, जैसे आप जब आप हेयर वॉश करते हो तो जब आपके हेयर वेट होते हैं स्टूडेंट तो वो चिपक जाते हैं, है ना। Why? Due to surface tension. क्योंकि ये पानी की प्रॉपर्टी है स्टूडेंट कि वो क्या करता है, मॉलिक्यूल्स आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से आपके जो बाल हैं जो जब वो वेट होते हैं तो एक दूसरे के साथ वो चिपक जाते हैं इस तरीके से। जैसे मान लो जब आप पेंट करते हो, है ना, तो जब आप पेंट ब्रश, पेंट में ब्रश को डुब-, अ, डिप नहीं करते, उससे पहले क्या होता है, वो ब्रश के जितने भी, अ, वो, अ, छोटे-छोटे थ्रेड से होते हैं वो बिल्कुल एक दूसरे से अलग होते हैं, बट जैसे ही हम उसको पेंट में डुबोते हैं वो सब इकट्ठे हो जाते हैं, है ना। पेंट का ब्रश आ, आगे से आपका श्रिंक हो जाता है। क्यों, क्यों हो जाता है ऐसा? क्योंकि कोई भी लिक्विड है स्टूडेंट, उसके अंदर ये प्रॉपर्टी है कि उसके जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो सब एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि उनके बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स है। ठीक है, और इसी फिनोमेना को हम सरफेस टेंशन कहते हैं। ठीक है जी, so due to surface tension. अच्छा, एक चीज़ और समझो, कोई भी लिक्विड होता है, जो कोई भी लिक्विड है तो उसके टॉप मोस्ट पे जो पार्टिकल्स होते हैं, टॉप मोस्ट पे जो पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, वो एक्ट करते हैं एज ए मेम्ब्रेन का, एक्ट करते हैं एज ए मेम्ब्रेन का। तो बिल्कुल एक थिन सी लेयर बन जाती है मेम्ब्रेन की, जिसके ऊपर अग-, अगर कोई चीज़ हम, मतलब कोई भी, जैसे मैंने मॉस्किटो का एग्जांपल दिया, वो इसीलिए इसके ऊपर क्या कर पाता है, स्विम कर पाता है। ठीक है, ओके। वैसे हमने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ ये कॉन्सेप्ट, ठीक है, अभी ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएँगे। I hope कि आपको पता ही होगा सरफेस टेंशन क्या चीज़ है और इसकी और भी प्रॉपर्टीज़ आपको पता होंगी। So correct option is our due to surface tension. Sixth question पढ़िए, कहता है which of the following statement is true. True पूछा उसने, when we see rainbow. Rainbow पता है ना आपको, इंद्रधनुष है ना। जब भी मानसून का सीजन आता है तो उस टाइम पे क्या होता है, बहुत सारी आपको रेनबो दिखती है, है ना, इंद्रधनुष दिखता है, जैसे बारिश होके हटती है उसके बाद जब हल्की हल्की धूप निकलाती है, ठीक है, सन, सन अभी होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए, तो आप देखते हो कि पूरे स्काई के अंदर इस तरीके से एक रेनबो बन जाती है, एक पूरी इस तरीके सेवन कलर्स की एक पूरी ऐसे पट्टी सी बन जाती है, ठीक है। तो वो जब आप देखते हो तो किस तरीके से देख सकते हो, उसने यहाँ पे तीन चार स्टेटमेंट पूछी हैं, उनमें से आपको बताना है। कहता है we face sun and rain drops. कहता रेन, हमें रेनबो कब दिखाई देता है, जब हम बिल्कुल सन के बिल्कुल सामने होंगे, मतलब हमारा जो फेस है वो सन के बिल्कुल सामने होना चाहिए, हमारे फेस के सामने होना चाहिए सन, और तब हमें वहाँ पे रेनबो दिखाई देता है।
दूसरा कहता है the sun remains behind us and we face rain drops. कहता है सन जो है वो हमारे पीछे होना चाहिए, पीछे वाली साइड। अच्छा, फिर कहता है in light rainfall we face sun, ठीक है, इन लाइट रेनफॉल, जब रेनफॉल काफ़ी लाइट हो, ठीक है, वी फेस सन, सन को face, the sun remains clear and the sun is at the lower position in the sky. कहता है सन जो है वो लोअर पोजीशन पे होना चाहिए, ठीक है, होगा, और जो स्काई है वो बिल्कुल क्लियर होगा उस टाइम पे, तब हमें रेनबो दिखाई देगा। इनमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट अब उसने पूछी है, तो आप सोचिए बच्चे एंड then answer में प्लीज़, प्लीज़ क्वेश्चन का आंसर कीजिए, मैं आपको आंसर नहीं करूँगी इसका, ठीक है। पॉज लो, सोचो और मुझे बताओ। तो क्या ऑप्शन करेक्ट होगा बताना मुझे। तो कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? दैट इज बी। जब सन हमारे पीछे होगा स्टूडेंट, जब सन हमारे पीछे होगा, ठीक है, मान लो आप यहाँ पे खड़े होकर रेन वो देख रहे हैं, यहाँ पे स्काई में आपके रेनबो बना है सात कलर का, तो सन आपके पीछे होना चाहिए, बैक साइड होना चाहिए, ठीक है, तब जो है वो आपको रेनबो दिखाई देगा। ये जो छोटी छोटी आपकी एयर ड्रॉप्स हैं, जब इनके ऊपर लाइट पड़ेगी, ठीक है, तब आपको अलग अलग कलर्स में वो क्या करेगा, डिस्पर्स करेगा, ठीक है जी, ओके। क्योंकि यहाँ पे जो रेन ड्रॉप्स है छोटी छोटी वो एक्ट करती हैं एज ए मिरर का, ठीक है जी। तो B option is correct option. हाँ जी, तो सेवन्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है बच्चे, फटाफट से देखिए। कहता था splitting of different colour of light in a prism is called what. तो अपने प्रिज्म के अंदर से ये एक्सपेरिमेंट आई I know कि हर बच्चे ने अपनी नाइन्थ टेंथ की क्लास में पक्का किया होगा। जब भी प्रिज्म के अंदर जब हम लाइट को इस तरीके से करते हैं तो लाइट जो है वो सेवन कलर्स में क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है, जिसको हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, विबग्योर। पता है ना सबको, विबग्योर, ठीक है। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red colour. सबसे ऊपर कौन सा होता है, रेड कलर होता है, क्योंकि वो लाइट को सबसे कम बेंड करता है प्रिज्म, और वॉयलेट कलर को मैक्सिमम बेंड करता है स्टूडेंट। तो इसको हम कहते हैं dispersion of light, dispersion of light. Clear आपको ये बात, यस और नो? समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? समझ में आना चाहिए भाई, ठीक है। अगर अभी भी आपको General Science समझ में नहीं आ रहा ना, इसका मतलब ये है भाई बहुत बड़ी मुश्किल होने वाली है आपके लिए एग्जाम क्लियर क्लियर करना। I know, I I think कि बहुत मुश्किल है अगर अभी भी आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहे हैं तो, ठीक है। तो समझिए अच्छे से, ठीक है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, डिस्पर्शन ऑफ लाइट कहते हैं। Okay, next eighth number question पढ़ो।
कहता a boat will submerge when it displaces water equal to its what. कहता है व्हाट, जो बोट है वो सबमर्ज हो जाएगी, ठीक है, when it displaces water equal to its what, जितना पानी वो डिस्प्लेस करेगी, जितना पानी को वो डिस्प्लेस करेगी इक्वल टू व्हाट, तो इक्वल टू इट्स वेट। अगर वो अपने वेट के बराबर वाटर को डिस्प्ले करेगी ना student, then water, uh, boat will be submerge. ये बात आपको पता होनी चाहिए बच्चे कि पानी पे बोट किस तरीके से तैरती है, क्यों तैरती है, कितना वेट होना चाहिए उसका, है ना। तो हर चीज़ आपको इस तरीके से क्लियर होनी चाहिए, कितना पानी वो डिस्प्ले कर रही है, ठीक है। अब ये जनरल नॉलेज की ये बहुत ही कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन हैं स्टूडेंट, तो इन पे हम ज़्यादा वो नहीं कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया हुआ है इसके बारे में ना, ठीक है। तो वेट क्या होना चाहिए आपका, ज़्यादा होना चाहिए, जितना वो पानी को डिस्प्लेस कर रही है उसे तो ज़्यादा ही होना चाहिए ना आपका weight. The that means that weight of the boat, boat is greater than the, greater than the what, जितना पानी वो डिस्प्ले कर रही है, ठीक है। ओके ओके ओके, तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पढ़िए। कहता the snow on the mountains does not melt. जो माउंटेन्स के ऊपर स्लो स्नो होती है ना बच्चे, आपने देखा होगा जितनी मर्जी गर्मी पड़ जाए, हिमालय के अंदर जो, जो मतलब परमानेंट जो स्नो वहाँ पे फ्रीज हो रखी है बच्चे, ठीक है, तो वो मेल्ट नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? हालाँकि इतनी ज़्यादा हीटिंग होती है वहाँ पे, ठीक है, क्यों नहीं हो पाती सर स्टूडेंट, वहाँ पे मेल्टिंग क्यों नहीं होती है? जो स्नो है वो हमारी मेल्ट क्यों नहीं, हालाँकि बहुत सारी स्नो मेल्ट होती है, ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं, जिसकी वजह से रिवर्स में इतना सारा पानी आ रहा है ऊपर से, ठीक है, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, यमुना, हमारी, अ, सतलुज, जो इतनी सारी इंडस वाटर है हमारा, इतना सारा पानी जो आ रहा है, नो डाउट अबाउट that कि मेल्टिंग की वजह से आ रहा है, बट हाँ सारी तो स्नो मेल्ट नहीं हो रही है। वाई, क्यों नहीं हो रही है? चार ऑप्शन है। इट बिकम वेरी हार्ड, बहुत ज़्यादा सख्त हो चुकी है, it reflect most of the heat from the sun, वो सन से आने वाली हीट को ज़्यादातर रिफ्लेक्ट कर देती है। It has a very low specific capacity, it has a very high latent heat of fusion, तो then answer it, it reflects the most of the heat from the sun, क्योंकि ये रिफ्लेक्ट कर देते हैं, जिसको हम एल्बिडो इफेक्ट कहते हैं, राइट। ओके, तो टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़िए student. Gamma rays can cause what? Gamma rays जो हैं वो क्या कर सकती हैं स्टूडेंट? जीन म्यूटेशन कर सकती है, स्नीजिंग, आपको छींकें आ जाएँगी, बर्निंग हो सकती है, आपको फीवर हो सकता है, तो क्या हो सकता है आपकी जीन म्यूटेशन हो सकती है बच्चे। गामा रेज जो होती है, आपको मैंने पत-, ये क्लास में भी समझाया था कि अल्फा रेज जो होती है वो आपकी, वो आपकी स्किन में पेट-, पेनिट्रेट नहीं कर सकती, बट जो बीटा होती हैं वो आपके टिश्यू लेवल तक जा सकती हैं, बट जो आपका, अ, गामा रेज होती हैं, जो आपकी गामा रेज होती हैं स्टूडेंट, वो इवन आपकी बॉडी को क्या कर सकती हैं, क्रॉस भी कर सकती हैं, इंटरनल ऑर्गन्स तक वो जा सकती हैं। So that's why gamma ray can cause gene mutation. आपकी जेनेटिक, जेनेटिक मटेरियल जो है, जो आपका डीएनए है, उसके अंदर वो चेंज कर सकती है, ठीक है। जो सेल के न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए पड़ा हुआ है उसको वो चेंज कर सकती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, कहता है woollen clothes keep the body warm because what. अभी इस टाइम पे हमने सबने वूलन क्लोथ्स पहने हुए हैं, ये देखो इतने मोटे मोटे कपड़े पहने हुए हैं, है ना, क्योंकि बहुत कड़ाके की सर्दी पड़ रही है इस टाइम पे नॉर्थ इंडिया में। वाई, क्यों? ऑप्शन पढ़िए बच्चे, ऑप्शन पढ़ो जल्दी से, ऑप्शन पढ़ो, वेट नहीं करवाना मुझे, पढ़ो पढ़ो। तो correct option is our B. Woollen जो है वो बैड कंडक्टर है, किसकी? हीट की, हीट को नहीं जाने देती बाहर, बैड कंडक्टर है वो। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पढ़ो, कहता है while catching a ball of a player pull down his hand to the lower, why. देखो जब भी हमारा जो, हमारा, हमारा जो बॉलर होता है ना, तो बॉल को जब पकड़ता है इस तरीके से, तो बॉल को पकड़ के क्या करता है, वो नीचे की तरफ ले आता है हाथ अपना, ऐसे लेके आता है ना, ऐसे करते हो ना आप कैच, जब आप क्रिकेट खेलते हो या कुछ भी खेलते हो तो आप क्या ऐसे करते हो, बॉल को कैच ऐसे करके ऐसे लेकर आते हो, फिर आप एक जश्न में वो करते हो कि वाह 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 हम जीत गए, है ना, मैंने आउट कर दिया, ठीक है। So while catching a ball a player pulls down his hand due to the why, क्या करना होता है उसको भी बताओ। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा हमारा, मोमेंटम। मोमेंटम का मतलब क्या होता है हमारा, मोमेंटम क्या होता है, force into time, that is our momentum. तो अगर आप टाइम को कम कर दोगे, जितना ज़्यादा आपका टाइम बढ़ जाएगा उतना ही ज़्यादा आपकी फोर्स क्या होगी, कम होगी, तो आपके हाथ के ऊपर चोट ना लगे, ठीक है। तो अगर आप अपने टाइम को ऐसे बढ़ा दोगे, जब आप उसको नीचे धीरे धीरे आप जब नीचे लेकर आते हो उसको, आप टाइम पीरियड को इंक्रीज कर देते हो ना, तो फोर्स जो आपके हैंड के ऊपर लगने वाली होती है वो भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, जिसकी वजह से स्टूडेंट आपके हैंड में हार्ट नहीं, हर्ट नहीं होता, उसको वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन नहीं फील होता आपको, ठीक है, ओके। तो उसका इफेक्ट कम कर देते हो आप, ठीक है, टाइम को इंक्रीज करके, क्योंकि जब आप टाइम को इंक्रीज करोगे तो ऑब्वियसली आपकी फोर्स क्या हो जाएगी वहाँ पे, कम हो जाएगी, ठीक है जी, ओके, क्लियर है ये बात आपको, ठीक है जी।
ठीक है, तो फोर्स क्या होगी आपकी, फोर्स क्या होगी? Obviously student change in the momentum, आपने मोमेंटम में चेंज कर दिया, ठीक है, डिवाइडेड बाय टाइम। तो टाइम अगर बढ़ाओगे तो ऑब्वियसली स्टूडेंट आपका फोर्स जो होगा वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। देखिए एफ जो है वो यहाँ पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है टाइम के, तो टाइम बढ़ाओगे फोर्स कम फील होगी आपको, ठीक है, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं स्टूडेंट हम थर्टीन नंबर क्वेश्चन की। कहता था स्काई अपीयर ब्लू, ब्लू क्यों अपीयर होता है स्टूडेंट बताओ? हमारा जो स्काई है वो हमें ब्लू अपीयर क्यों होता है, पिंक क्यों नहीं अपीयर होता? तो that is due to the scattering of light, that is due to the scattering of light, ठीक है। लाइट जो है वो स्कैटर होती है जिसकी वजह से हमें स्काई जो है ब्लू कलर दिखाई देता है। आपको भी पता है जो वॉयलेट कलर है वो सबसे कम, सबसे ज़्यादा स्कैटर होता है ना, लाइट जो रेड कलर है वो उसका मिनिमम स्कैटरिंग होती है, ठीक है। तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पढ़िए, कहता है short sight in human eye can be corrected by using what. Short sight मतलब कि आपकी दूर की नज़र जो है वो कमज़ोर है, तो उसके लिए आप कौन सा लेंस यूज़ करते हैं, कौन सा लेंस यूज़ करते हैं बताओ? That is our concave lens, that is our concave lens. Clear आपको? ठीक है जी, तो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, कहता है what is the reason for twinkling of star, ये तो दोबारा ही आ गया है ना, that is due to the atmospheric refraction. चलो कोई बात नहीं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पढ़िए बच्चे, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पढ़ो। तो कहता a hydrogen balloon floats up because of what. आप जो गुब्बारों में हम हवा भरते हैं, हाइड्रोजन बलून, बड़े बड़े जो बलून होते हैं जिनमें हमने हाइड्रोजन गैस भर के रखते हैं, वो क्यों फ्लोट करते हैं स्टूडेंट, वो ऊपर फ्लोट क्यों करते हैं हवा के अंदर, वो नीचे क्यों नहीं आते ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से? तो अब बताइए, कहता है एयर प्रेशर डिक्रीजेस, क्योंकि एयर प्रेशर डिक्रीज हो जाता है विद डिक्रीज इन हाइट। फिर कहता है B air pressure decreases with decreasing in weight. फिर कहता है weight of the balloon is less than the weight of the air displace by it. फिर कहता है the pressure inside the balloon is more than the pressure outside. तो इसका करेक्ट ऑप्शन सीधा सीधा है बच्चे, दैट इज सी, क्योंकि जो वेट होता है बलून का आपको भी पता है, जो हाइड्रोजन गैस होती है वो बहुत ही ज़्यादा लाइट होती है, है ना, बहुत ही ज़्यादा लाइट गैस है, बहुत हल्की गैस है, जिसकी वजह से जो उसका वेट है बलून का वो लेस देन है the weight of the air displace by it, जितना वो एयर को डिस्प्लेस करता है, है ना। जितना बड़ा आपका बलून होगा वो क्या होगा, उतना ज़्यादा एयर को क्या करेगा, डिस्प्लेस करेगा। एंड जब वो डिस्प्लेस करेगा तो स्टूडेंट you know that कि आपका जो एयर है, जो एयर है वो उसको क्या करेगी, और ज़्यादा ऊपर की तरफ पुश करेगी, ठीक है। इसकी वजह से बलून जो है वो आपका ऊपर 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 जाता जाएगा।
ठीक है जी, तो 17 नंबर क्वेश्चन पढ़ो यहाँ पे, कहता है which one of the following lenses should be used to correct the defect of astigmatism. Astigmatism का मतलब क्या होता है? मल्टीपल रिफ्लेक्शन हो जाती हैं आपके रेटिना के ऊपर। आपको भी पता है ये हमारा रेटिना होता है आई के पीछे और यहाँ पे हमारी आई होती है स्टूडेंट, ठीक है। तो जब लाइट जब एंटर करती है हमारी आई से, हमारी आई के अंदर जो लेंस लगा होता है, तो रेटिना के ऊपर वो लाइट पड़ती है और फिर हमें किसी चीज़ की इमेज दिखाई देती है जिसको रीड करता है हमारी ब्रेन के ऑप्टिकल नर्व्स। बट यहाँ पे क्या होता है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होनी शुरू हो जाती हैं, जिसको हम एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं, और इसको करेक्ट करने के लिए हम सिलेंड्रिकल लेंसेज का यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? सिलेंड्रिकल लेंसेज को हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। ओके, क्लियर है आपको ये बात? ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है स्टूडेंट, इसी के साथ हमारा ये सेशन यहाँ पे हम करते हैं ओवर। ठीक है जी, ओके ओके। तो स्टूडेंट आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएगा। ठीक है जी, ओके ओके स्टूडेंट, ठीक है student, thank you, thank you so much, have a nice day.